योगस्थः कुरु कर्माणि सङ्गं त्यक्त्वा धनञ्जय सिद्धय सिद्धयो समो भूत्वा समत्वं योग उच्यते। हे धनंजय, आसक्ति को त्याग कर तथा सिद्धि और असिद्धि में समभाव होकर योग में स्थित हुए तुम कर्म करो। यह समभाव ही योग कहलाता है। समत्वम योग उच्यते। समता ही योग है, इक्विलिब्रियम ही योग है। जब व्यक्ति बैलेंस में होता है, जब व्यक्ति अपने आप को समता में लेकर आता है, तब उसका जीवन योगी जीवन होता है, योग से युक्त होता है। तो जो योगी होगा वो बैलेंस्ड होगा। लोगों की आदत होती है अति में जीना, या तो बहुत खुश हो जाते हैं या एकदम से दुखी हो जाते हैं, या एकदम से क्रोध में आ जाएंगे या फिर सब कुछ लुटाने को तैयार हो जाएंगे। तो व्यक्ति टिकता नहीं बीच में। भगवान बुद्ध ने कहा कि व्यक्ति अति में डोलता है, मध्यम मार्ग की तरफ कोई नहीं चलता। मध्यम निकाय यानी मध्यम निकाय जो मार्ग है, बीच का मार्ग, मिडिल पाथ, वही योगी का मार्ग होता है। जब आप बीच की तरफ चलते हैं, मध्यम पॉइंट पर चलते हैं, तो आपका जीवन सफल जीवन होने लगता है। जब आप बैलेंस से हिलते हैं, एक्सट्रीम की तरफ जाते हैं, तो आपका जीवन दुखमय होने लगता है। जो व्यक्ति सफलता असफलता, पसंद नापसंद, सिद्धि असिद्धि, इनके बीच डोलेगा, वह कभी भी खुश नहीं रहेगा। तो आनंदमय जीवन उसका है जो बैलेंस में जिएगा। तो बैलेंस अपनी लाइफ में लाइए। जैसे वीणा के तारों को ज़्यादा कसा जाए तो वह तार टूट जाते हैं और ढीला छोड़ दिया जाए तो संगीत उत्पन्न ही नहीं होता। ऐसे ही जीवन वीणा में भी संगीत तभी उत्पन्न होता है जब व्यक्ति की वीणा सधी हुई हो, जीवन वीणा सधी हुई हो। तो अपनी जीवन वीणा को साधिए, अपने आप को बैलेंस में लेकर आइए। और ये बैलेंस कोई जड़ नहीं है, ये जीवंत बैलेंस होता है। जैसे आप किसी कलाकार को देखते हैं रस्सी पर चलते हुए, तो कलाकार के हाथ में स्टिक है और रस्सी पर झूलते हुए चल रहा है।
जब उसको लगता है कि लेफ्ट की तरफ वह गिरने वाला है तो राइट में ज़्यादा बोझा डालने लगता है, राइट पे ज़्यादा वेट डालता है। जब राइट पे लगता है गिरने लग जाएगा तो लेफ्ट पर डालता है। तो बैलेंस करते हुए जीवन को जीना होता है। कभी लगता है कि एक पलड़ा भारी हो रहा है तो वहाँ से ऊर्जा कम कीजिए, दूसरी तरफ लाइए। जो व्हील ऑफ लाइफ है इसमें फाइनेंस भी इम्पॉर्टेंट है, हेल्थ भी इम्पॉर्टेंट है, आपका सोशल सर्कल भी इम्पॉर्टेंट है, करियर भी इम्पॉर्टेंट है। सभी चीज़ें, रिश्ते नाते सब कुछ ज़िंदगी में ज़रूरी होता है, महत्वपूर्ण होता है। तो जो बैलेंस में जीता है वो सभी चीज़ों पर बराबर ध्यान देता है, बैलेंस करेगा। वह अपने आप को अति में नहीं ले जाता। कई लोग जो धन कमाने लगते हैं तो सिर्फ धन ही कमाते हैं, अपने बच्चों को भी भूल जाएंगे, बच्चों की तरफ ध्यान नहीं देंगे। वह सोसाइटी से भी कटने लग जाते हैं, बस अपने बिजनेस में ही जाएंगे। रोज़ सुबह टाइम पे ऑफिस जाना है क्योंकि धन ज़्यादा चाहिए, और चाहिए, और कमाना है। अपनी हेल्थ भी कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, ध्यान नहीं देंगे कि योगाभ्यास करना है, वॉक करनी है, अच्छी डाइट लेनी है। अगर बीमारी भी है, सर दर्द भी हो रहा है या कोई प्रॉब्लम है तो बस ऐसे ही कोई दवाई खाई और फिर काम पे चल पड़े। तो जो अति में जिएगा वह व्यक्ति अपने लिए दुख उत्पन्न करेगा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि समता ही योग है, बैलेंस ही योग है। आप संसार में रहते हुए अपने आप को कैसे ऊपर उठाकर जी सकते हैं, यह कला अगर आप सीख गए, ये बैलेंस सीख गए तो आप योग को पा जाएंगे, आप योगी बन जाएंगे। और यह जड़ता नहीं, जीवंतता है। प्रतिपल जीवन बैलेंस मांगता है, प्रतिपल। और ऐसा व्यक्ति सुख दुख के पार हो जाता है। कुछ लोग क्या करते हैं, नशा कर लेते हैं और नशा करके कहते हैं हमें भी सुख दुख से फर्क नहीं पड़ता। परंतु वह जो नशा करते हैं उनका जीवन बैलेंस जीवन नहीं है, वो कुछ देर के लिए बेहोशी में होते हैं। तो भगवान यहाँ बेहोशी में नहीं, होश में लाने की बात कर रहे हैं, जागरूकता की बात कर रहे हैं। जैसे अगर मैं ज़मीन पर एक सौ फीट लंबा एक लकड़ी का पटरा डाल दूं, जो एक फुट की जिसकी चौड़ाई हो, तो कोई बच्चा भी उस पर चलकर उसको पार कर जाएगा। परंतु वही लकड़ी का पटरा यदि दो बिल्डिंग्स के बीच में रख दिया जाए, अब दस माले की बिल्डिंग है, उसके ऊपर वो पटरा रख दिया जाए और आपसे कहा जाए उस पर चलो और पार करो, तो व्यक्ति के पैर कांप जाते हैं कि कहीं ऊंचाई से गिरे तो हड्डियां टूट जाएंगी, जीवन चला जाएगा। क्योंकि अपने प्रति कॉन्फिडेंस नहीं कि हम होश में रहेंगे। कोई भी आवाज़ आएगी और होश खो जाएगा और फिर बैलेंस डगमगा जाएगा। उसको पार करना ही मुश्किल है। कभी मन में कोई विचार आ गया, कोई फिल्मी सॉन्ग आ गया, कभी नीचे से किसी ने कुछ बोल दिया तो बैलेंस हिलेगा। तो भगवान श्री कृष्ण का बैलेंस होश का बैलेंस है, जागरूकता का। ये ऐसा बैलेंस नहीं है जो मृत है, जीवंत बैलेंस की बात भगवान करते हैं। और भगवान कहते हैं द्वंद्वों से ऊपर उठो, सुख दुख लाभ हानि सफलता असफलता इन एक्सट्रीम से ऊपर उठकर मध्य में स्थित हो, निर्द्वंद को प्राप्त करो, फिर तुम्हें ये सफलता असफलता पीड़ाएं नहीं देंगी। फिर तुम्हें समझ आएगा कि तुम इनके ऊपर हो, तुम एक आत्म तत्व हो। फिर सफलता आएगी और आपके ऊपर से गुजर जाएगी, असफलता आएगी वो भी गुजर जाएगी। ऐसा लगेगा जैसे सुबह होती है तो प्रकाश की किरणें मुझे छूती हैं, परंतु मैं प्रकाश नहीं हो गया। अंधकार आता है तो अंधकार छूकर गुजर जाता है। मैं अंधकार नहीं हूँ, ना मैं प्रकाश हूँ, ना मैं अंधकार हूँ, मैं इनके पार एक आत्म तत्व हूँ। ना मैं फेलियर हूँ, ना मैं सक्सेसफुल हूँ। ये सक्सेस और फेलियर मेरे ऊपर से छूकर गुजरती हैं, परंतु मैं आत्मा, मैं आत्म तत्व इन सबसे परे हूँ। जब द्वंद्व के परे हम जाते हैं तभी निर्द्वंद का फूल खिलता है। फिर सिद्धि असिद्धि, सफलता असफलता, इन सबसे ऊपर उठकर मनुष्य जीता है। तो इस समता को साध लो। इस समता को यदि हम साध लेते हैं और प्रयत्न करते जाते हैं तो हम योगी बन जाते हैं। तब हम आनंदित हो जाते हैं। जीवन में सफलता ही सफलता लगती है, जीवन सार्थक हो जाएगा, जीवन में खुशियां आएंगी। तो इसलिए मन को चिंताओं में, संतापों में मत डालिए। इन चिंताओं की जाल से मुक्त हो जाइए।
व्यर्थ की अनर्थकारी बातों में ना फंसें, क्योंकि ये बातें आपके मन को दुखी करेंगी और आपकी ऊर्जा वेस्ट हो जाएगी। और जब ऊर्जा वेस्ट हो जाती है तब मनुष्य कोई कार्य नहीं कर पाता। इसे भगवान बार-बार जोर देते हैं कि अपनी ज़िंदगी में बैलेंस लाओ, समता लाओ, और जो बैलेंस कर लेता है वही योगी कहलाता है।